लगेगी आग तो कई घर आएंगे जद में, यहां हमारा मकान थोड़ी है। ये बात इस वक्त बिहार पर बिल्कुल सटीक बैठ रहा है। जब लगातार ये सवाल उठता है कि बिहार में अपराधी जो है वो बेलगाम हो गए हैं, बेखौफ हो गए हैं, उस वक्त जेडीयू के नेता इस बात को डिफेंड करने में लग जाते हैं और कहते हैं कि बिहार में सुशासन बाबू की राज है। लेकिन अब कुछ दिनों के अंदर ही ऐसी खबरें आई हैं जहां दो नेताओं को जो जेडीयू से ताल्लुकात रखते हैं उन्हें मौत के घाट उतार दिया है और सिर्फ मौत के ही घाट नहीं उतारा गया बल्कि दर्दनाक मौत दी गई है। बता दें कि समस्तीपुर से एक खबर आ रही है जहां जेडीयू के मुस्लिम नेता खलील आलम रिजवी को दर्दनाक मौत दी गई है। हालांकि उनके परिवार वाले ये कह रहे थे कि जो आ, जिस खलील अहमद रिजवी की मौत हुई है ये पूरा मामला अपहरण का और फिरौती का है। लेकिन एक और मामला सामने आया है जब एक वीडियो वायरल हुआ है और इस वीडियो में साफ तौर पर देखा जा सकता है कि बीफ खाने को लेकर इस नेता को दर्दनाक जो मौत दी गई और उसके बाद इनके शव को जला दिया गया था। बता दें कि खलील आलम रिजवी मुसरी घरारी थाना क्षेत्र के रहने वाले हैं और इनका शव जो है यानी लाश जो है वो कल्याणपुर थाना क्षेत्र से मिला था। एक शख्स की पहले गिरफ्तारी हुई और उसके कहने पर लाश को ढूंढा गया तो अब जिला लाश बरामद हुआ था। और अब जो वीडियो वायरल हो रहा है उसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है और इसमें बीफ खाने के मसले को लेकर बात हो रही है और कहा जा रहा है कि इसी वजह से उस मुस्लिम युवा जेडीयू नेता को जो है मौत के घाट उतार दिया। हालांकि पुलिस इसको लेकर कह रही है कि ये सामाजिक सद्भावना को बिगाड़ने की कोशिश है, लेकिन इस वीडियो के वायरल होने के बाद विपक्षी पार्टियां भी हमलावर हैं। तेजस्वी यादव ने भी राष्ट्रीय जनता दल के ट्विटर हैंडल से ट्वीट एक वीडियो को शेयर किया है और कहा है कि बिहार में अपराधी बेलगाम क्यों हो गए हैं, आखिर लोग कानून को अपने हाथ में क्यों ले रहे हैं। और दूसरी खबर जो है वो मधेपुरा से है, जहां जेडीयू के नेता प्रदीप शाह का जो नया मकान बन रहा था वहां पर अपराधी उन्हें गोलियों से भून देते हैं। उन पर उनका दोष बस इतना था कि उन, उनके द्वारा एक महिला ने बकायदा अपने यहां किसी शख्स के हुए अपहरण को लेकर एफआईआर दर्ज कराया। उसके बाद पुलिस लगातार उस अपराधी को खोज रही थी, लेकिन वो अपराधी तो नहीं पकड़ा गया, लेकिन उसके पिता की गिरफ्तारी जो है वो होती है, जिसके बाद 18 फरवरी को, क्योंकि उस जेडीयू नेता पर आरोप होता है और उस शख्स को पता होता है कि उसी नेता की वजह से जो है पुलिस में जो है एक महिला कंप्लेन करने जाती है, उसके बाद प्रदीप शाह जो है उसे गोलियों से भून दिया जाता है। हालांकि अब पुलिस जो है उन आरोपियों को गिरफ्तार कर चुकी है, हालांकि सबकी गिरफ्तारी नहीं हुई है, लगभग दो अपराधियों की गिरफ्तारी हुई है और अन्य जो अपराधी हैं उनकी गिरफ्तारी की कोशिश लगातार बिहार पुलिस कर रही है। तो साफ तौर पे जब ये चर्च छिड़ता है कि बिहार में अपराधी जो है वो बेलगाम हो गए, बेखौफ हो गए, जिस तरीके से दिन दहाड़े मौत की वारदातें हो रही हैं, लूटकांड हो रहा है, उस वक्त जेडीयू के नेता ही जो है वो अपनी सरकार को डिफेंड करने चले आते हैं। लेकिन अब अपराधी इतने बेखौफ हो गए हैं कि वो जेडीयू के नेताओं को ही जो है मौत के घाट उतार रहे हैं। पहला खबर समस्तीपुर से था, दूसरा खबर जो है वो मधेपुरा से था, जहां जेडीयू नेताओं को मौत के घाट उतार दिया और इसको लेकर विपक्षी पार्टियां हमलावर हैं। तो बिल्कुल जो राहत इंदौरी साहब का शेर है कि लगेगी आग तो घर आएंगे कई जद में, यहां सिर्फ अपना ही मकान थोड़ी है। यानी अगर सिस्टम फ्लॉप होता है, अगर बिहार में अपराधी बेलगाम होते हैं, तब हर कोई इसके निशाने पर आएगा, कोई भी इससे बच नहीं पाएगा। आप देखते रहे Janta Junction, जैसे ही कोई और बड़ी खबर आएगी तो हम उसे आपको रूबरू कराएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।